नमस्कार मित्रों, समाचार ये है कि mission raniganj के निर्माताओं ने फिल्म को ऑस्कर अवार्ड्स की दौड़ में सम्मिलित करने का निर्णय लिया है। अगले वर्ष होने जा रहे छियानवे ऑस्कर अवार्ड्स के नॉमिनेशंस के लिए
mission raniganj को स्वतंत्र रूप से सबमिट किया गया है।
मित्रों, ऑस्कर पुरस्कार प्राप्त करने के लिए हर देश की सरकार द्वारा अपनी ओर से एक फिल्म को सबमिट किया जाता है। वो होती है किसी देश की ऑफिशियल एंट्री। जैसे इस बार भारत की ऑफिशियल एंट्री है मलयालम फिल्म 2018। ये 2018 केरल में आई भयावह बाढ़ के ऊपर आधारित है। तो ये तो हो गई सरकारी एंट्री। इसके सिवा जिस भी निर्माता को लगता हो कि वो पुरस्कार जीत सकता है तो वो भी ऑस्कर्स में अपनी फिल्म भेज सकता है। इसे ही इंडिपेंडेंट एंट्री कहते हैं। इसी इंडिपेंडेंट एंट्री के तहत एस एस राजामौली जी ने आर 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 को ऑस्कर्स के लिए सबमिट किया था और आर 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 ने तो पुरस्कार जीत कर इतिहास रच दिया। आर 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 ने केवल ऑस्कर्स ही नहीं जीते, बल्कि वो इतनी अच्छी फिल्म थी कि अमेरिका में ही बहुत से पुरस्कार उसने जीते थे विभिन्न पुरस्कार समारोहों में। उसकी एक लंबी लिस्ट है, आप विकिपीडिया पर या किसी भी साइट पर जाकर उसे पढ़ सकते हैं। मैं तो सच में रानीगंज के मेकर्स द्वारा लिए गए इस निर्णय से बहुत प्रसन्न हूँ और ये आशा करता हूँ कि mission raniganj पुरस्कार जीतकर हमारा मान बढ़ाए। जसवंत सिंह गिल जी ने अपने साहस और दृढ़ संकल्प के बल से जो असंभव सा दिखने वाला कार्य किया था, वो जन जन तक पहुंचने की बहुत आवश्यकता है, ताकि लोग उनकी वीरता से प्रभावित होकर उन्हें अपना आदर्श माने और अपने राष्ट्र की सेवा के लिए प्रतिपल तत्पर रहें। वैसे ये फिल्म अभी भी थिएटर्स में चल रही है और यदि आपने अभी तक इसे नहीं देखा है तो अपना दायित्व, अपना कर्तव्य निभाइए और आज ही टिकट बुक कीजिए। अपने पूरे परिवार के साथ इसे देखकर एक अद्भुत अनुभव प्राप्त कीजिए और निश्चित मानिए, फिल्म देखने के बाद आप यहाँ आकर कमेंट सेक्शन में मुझे धन्यवाद अवश्य लिखेंगे। वैसे आप लोगों को ये समाचार कैसा लगा और आपको क्या लगता है, क्या mission raniganj ऑस्कर्स जीतने में सफल हो पाएगी? जो राजामौली सर की आर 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 ने किया, क्या वही इतिहास एक बार फिर से रानीगंज दोहरा पाएगी? जो भी आपके मन में है आप कमेंट सेक्शन में लिख कर बता सकते हैं। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय सिया राम, जय माँ भारती।